नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel panditain chachi में। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं jagannath Ji ki rath yatra में सोने की झाड़ू से रथ मंडप और रास्ते क्यों साफ होते हैं, और भी रोचक बातें आज हम बताएंगे। दोस्तों, चार धामों में से पुरी का jagannath मंदिर भी इन्हीं में से एक है। आठ सौ साल पुराने इस मंदिर में भगवान श्री Krishna को jagannath के रूप में पूजा जाता है और इनके साथ इनके बड़े भाई बलराम और बहन सुभद्रा भी इस मंदिर में विराजमान हैं। रथ यात्रा में तीनों ही लोगों के रथ निकलते हैं। jagannath रथ यात्रा में भगवान jagannath के साथ भाई बलराम और बहन सुभद्रा के लिए अलग-अलग रथ होते हैं। ये रथ हर साल बनते हैं। रथ यात्रा में सबसे पीछे भगवान jagannath का रथ होता है, सबसे आगे बलराम और बीच में बहन सुभद्रा का रथ होता है। सभी के रंग अलग-अलग और ऊंचाई अलग-अलग होती है। तीनों देवों के रथों का नाम भी अलग-अलग है। बलराम जी के रथ को तालध्वज कहते हैं और ये लाल रंग और हरे रंग का होता है। वहीं सुभद्रा जी रथ का नाम दर्पदलन अथवा पद्म रथ है। इसके रथ का रंग काला होता है या नीले रंग का होता है, जिसमें लाल रंग भी होता है। भगवान jagannath जी के रथ को नंदी घोष अथवा गरुड़ ध्वज कहा जाता है। इस रथ का लाल और पीला रंग होता है। हर साल बनने वाला ये रथ एक समान ऊंचाई का ही बनाया जाता है। इसमें भगवान jagannath का रथ पैंतालीस पॉइंट छह फीट ऊंचा, बलराम का रथ पैंतालीस फीट और देवी सुभद्रा का रथ चौवालीस पॉइंट छह फीट ऊंचा होता है। रथ हमेशा नीम की लकड़ी से बनाया जाता है क्योंकि ये औषधीय लकड़ी होने के साथ-साथ पवित्र मानी जाती है। दोस्तों, ये भी हम बता दें कि नीम के किस पेड़ से लकड़ी का चयन होता है, इसका फैसला jagannath मंदिर की समिति तय करती है। भगवान jagannath जी के रथ में एक भी कील या कांटे आदि का प्रयोग नहीं होता है। यहाँ तक कि कोई धातु भी रथ में नहीं लगाई जाती है। रथ की लकड़ी का चयन बसंत पंचमी के दिन और रथ बनाने की शुरुआत अक्षय तृतीया के दिन से शुरू हो जाती है। तीनों रथ तैयार होने के बाद इनकी पूजा के लिए पुरी के गणपति राजा की पालकी आती है। इस पूजा अनुष्ठान को छर पहनरा के नाम से जाना जाता है। इन तीनों रथों की विधिवत पूजा करते हैं और सोने की झाड़ू से रथ मंडप और रास्ते को साफ करते हैं। आषाढ़ माह की शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को रथ यात्रा ढोल, नगाड़ों, तुरही और शंख ध्वनि के साथ निकलती है और इसी रथ को लोग खींचते हैं। जिसे रथ खींचने का सौभाग्य मिल जाता है वो महासौभाग्यशाली माना जाता है। रथ यात्रा जगन्नाथ जी के मंदिर से शुरू होकर गुंडीचा मंदिर पहुंचती है। यहाँ भगवान जगन्नाथ, बलराम और देवी सुभद्रा सात दिनों के लिए विश्राम करते हैं। गुंडीचा मंदिर में भगवान जगन्नाथ के दर्शन को आड़प दर्शन कहा जाता है। अपनी मौसी के घर भगवान रहते हैं। पौराणिक मान्यता है कि रथ यात्रा के तीसरे दिन देवी लक्ष्मी भगवान जगन्नाथ जी के पास आती हैं, लेकिन दैतापति दरवाजा बंद कर देते हैं। इसे देवी लक्ष्मी नाराज होकर रथ का पहिया तोड़कर हेरा गोहरी शाहीपुरी नामक मोहल्ले स्थित मंदिर लौट जाती हैं। लक्ष्मी जी के रूठ जाने पर भगवान जगन्नाथ उन्हें मनाते हैं। मान मनौवल और संवादों के जरिए तब एक अद्भुत भक्ति रस का माहौल बनता है। आषाढ़ माह के दसवें दिन सभी रथ पुनः मुख्य मंदिर लौट आते हैं। रथों की वापसी यात्रा रस्म को बहुड़ा यात्रा कहते हैं। जगन्नाथ मंदिर पहुंचने के बाद भी सभी प्रतिमाएं रथ में ही रहती हैं। अगले दिन एकादशी पर मंदिर खोले जाते हैं। तब देवों को स्नान के बाद वैदिक मंत्रोच्चार के बीच उन्हें प्रतिष्ठित किया जाता है। आस्था और भक्त से भरा रथ यात्रा मेला काशी में भी काफ़ी उत्साह के साथ मनाया जाता है। यहाँ भी उत्सव नौ दिन तक चलता है। तो दोस्तों, कैसी लगी ये जानकारी? अगर पसंद आई हो तो हमारे चैनल panditainchachi को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बोलो jagannath स्वामी की जय हो।